यह पीवी 85-100R, Z6 Series 7KV, यह पैरलल हाइब्रेट है, पैरलल हाइब्रेट का सब मकसद यह कि आपका लोड बढ़ जाता है, इन फ्यूचर, जी जी अगर आपका लोड बढ़ जाता है, 7KV सबब हो जाता है, तो आप अपने पैनल बढ़ा दें और सेम पैनल इसी तरह का पैरल कर सकते हैं? रोकि इस सब कि सला शकार, उसको चला सकते हैं, आपको अलग इंअन यह भी इनल्स करने कि पर दो लोड पोड़ देम है यह जबनोंड को ओगा है, इससला ह्याएक कि एकार के रिवार्डर, पीजिए हमद्गं कि था भी यूज़ कर सकता है, इसको उप सकता है इसके लावा सर यह 8.5 है हमारे पास 8.5 यह यह dual output नहीं है फिफ जनरेशन है यह अल्ली सिफ हाइब रेड है यह यह विदाउथ बेटरी भी चलते हैं लिगें सर रेकेमेंट करते हैं कि आप बेटरी यूसरे इससे सर क्या इंवेटर की चलते हैं इन्वेटर लाइटर यूसर जो नहीं पड़ता है चुड़ पार शिरीा लेटर तक अच्छा टाम निकाल लेते हैं ऑचे सटके लावर ज कि यह सम्झा देता हूं दोवल आउट्ड का मुद्स एक यह से कोई हमारा कोई हेवी लोड ऐसे चला रहा है जिए वह भी लोड का अवसका उप्शन दिया बहुत है अच्छा इसमें ऑप्शन है जी आफस्टिंग से लगा सकते है इसमें डोवल आउट्ड मुद्स एक अगा इसको यूज कर सकते हैं अच्छा इसको यह 6.5 को और इसको अब लगा सकते हैं तो आप मिनिममम स्प्रेंजर आप चार पैनल लगा सकते हैं यह ऐपी 65 फे 6 क्लोवाड बूड हो गया भाई इसमें 8 क्लोवाड भी है लेकिन अभी यह फिलाल अभी अवे अवे अवेल नहीं है इंशाला यह नेक्स बंद में इंशाला वेल हो जाएगा पयाँ इस वक्त आपके पास ज्यूरिक के दो हजार चौबिस के जो भी इनसोलर इंवर्टर के जो नए मॉडल है लेटर उनके बारे में आप हमारी आउड्यज को बताएं कि कौन-कौन से हैं आपके इस वक्त हादिर आप जो लेटर से नहीं डाइमेंड सीरीज है और यह तो इसके बारे में आप one by one हमारे ओडियोस को बताएंगे कि बहुत जादा आपके पास मास्चेडले सी यूज जो ना range मौजूद है solar inverters के हवाले से तो one by one आप हमारी ओडियोस को बताएं ताके उन्हें समझ में आए कि कौन-कौन से models हैं आपके पास यहां से कर दें 4.5 से जी तर यह जूनिक का 4.5 डामेंड स्रीज का आपको मिलेगा फिफ जनरेशन पीवी पैंसेट्स हो है डूल आउटपूट है यह है एक लाग बावन हजार आठ सो एक लाग बावन हजार आठ सो जी अब बाकि इसके इलावा यह 6.5 है हमारे पास यह आप सब्सक्राइब के बारे में बताईएगा कि यह कितने पैनल सपोर्टेड है यह जो साड़े-चार क्लोग वाट गए यह समलने है आपके इसमें 500C 500 पुछाजी के आर्ट पैनल मैक्स लग सकते हैं आट सनो पैनल मैक्स में लग सकते हैं और इसके इलावा यह वाले पर इस प जो बुसके इंदर जो आती है वारंटी कार्ट के साथ उसमें आप देखेंगे इसके अंदर आपको मैनल बुक के अंदर ही सार ऑप्शन मिल जाएगा वाइप जो इससना ऑप्रेट हो कि मुबाइल पिसमें आप चलेगा इसके अलावा इसके अलावा सर यह 8.5 हमारे पास 8 यह 8.5 हमारे यह 8.5 हमारे यह 5 जनरेशन है यह उनली सिफ हाइब्रेट है अच्छा यह जो आपने दिखाए है यह यह 6.5 और यह 4.5 यह दोनों डूल आउपूट है और यह 8.5 सर यह इसके पीवी 10,000 है और यह आपको मिलेगा 3 लाग 10,000 लाग 10,000 तो यह मतलब IP65 में है य यह IP21 है जितने मोडल आपको भी दिखारों में यह इस सारे IP21 है IP65 में आपको लास्ट ने बता हूँगा एक लेटस मोडल है हमारा आपको लैनॉक सीरीज में 6 क्लोवाट जो है आपको में लास्ट ने बता कूँ अच्छा इनके अंदर जो भी आपने मोडल से भी दिखाए यह बैटरी सुपोर्टेट यह विदावट बैटरी भी चलते हैं यह था विदावट बैटरी भी चलते है लिकिन रेकैमेंट करते हैं कि आप वैटरी यूजर आपर इससे लिए लैखआ च्छा ने जबिव क्द में फंदर नेießen निकाल लेते हैं कि टो इसके प्रांष के पाइलेट यह भी फिफ जनरेशन ही यह पीवीज की तेरा हजार है और यह है तीन लोग पैंटिस हजार गई. तीन लुग पैंटिस हजार गई इसमें आप अब हमारी आदियोस को बता सकते हैं कि इसमें कितने पैनल सपोर्ट करेंगे मैंग साफ कई करेंगा तो इसमें कोय यूज करना है तो इसमें को यूज करना और मेक्सीमम किते हैं आपने बता हैं मैक्सीमम 20 पैनल के इसके कुछ आफटरसेल सर्विस के बारे में भी बताईएगा कि अगर ऑडियंस हमारी इस तरह आती है तो वो क्यों आए ज़िवनिक के क्या मतलब है आफटरसेल सर्विस है ज़िवनिक के आपको पांस साल की वारंट जी के बरी जी च जी लिफ Journal ieज ब्लंग के वज़े से काम खराफ यह अब अभगोल एब प्रफेशनल बंदा में करने वाला दो उसको समझेगा पहले इसके बार राव इसको पर इसकी वारिंग करेगा इसके अब यह कोई लोकल बंदा करेगा तो जायर सी बात है तो आपका एक हफ़ता भी नी चलेगा एक अफता भी निचलेगा या ट्रिपिंग की प्रॉब्लम बिल्कुल ट्रिपिंग की प्रॉब्लम गाती है हीटप के आगसर वकाल इसे मामला दाते है इस सारे आपी 21 आपी 65 अचा इसके इलावा और कौन से भाई इसके इलावा जो लेटेस्ट अभी है हमारी जो इसके वन बाई वन आप बताएंगे जी सर बिल्कुल तर 4.5 आपको मिल जाएगा जैट 5 सिरीज में 159 200 का यह यह वाले की बात कर रहा हूं यह डोल आउटपूट है टीवी इसकी पैंसर्ट सो है और हैब्लेट है यह 159 200 का मकसद आप समझे हैं होंगे ठीजिए मैं समझा इसके बाद सर यह हमारा है 6.5 लोट यह यह भी डूल आउटपूट है हाइब्रेड है तो इसके कॉंफरिगेशन के बारे में तोड़ा सा बताइएगा इसकी भी सम्फरिगेशन वह ही है जो इसकी है मतलब होई डूल आउटपूट है इसकी वही चीज़ है अचा मिनिमम्बंपैनल के बारे में भी बताईब्रेगा इसको आप यूस कर सकते हैं 8 पैनल आप लग अच्छा इन सब इन्वेटर्स के एक ही जैसे गारेंटी हो गर रहा है जी जी बिलकुल एक साल पार्ट्स किये चार साल सर्वेस किये तो उसके लिए बंदें को क्या राप्ता किदर करना पड़ेगा हमारा है यसे हैप्लाइन नंबर भी है ऑफिशल नंबर है ऑफिशल नंब बाकी हमारा यह 8.5 हा गया यह 6 जनरेशन में पीवी इसकी 10,000 है डूल आउट्पूट है हाइब्रेड है यह भी हाइब्रेड है जितने सब को दिखा रहा है सारे हाइब्रेड है तो इसके क्या प्राइस कोट करें इसके प्राइस हैं तीन लाग 23,900 तीन लाग 23,900 जबरदस अच्छा इसके लावा यह 13,000 पीवी जो है यह भी बता दीगा 13,000 पीवी यह भी डूल आउट्पूट है यह भी 6 जनरेशन है यह पीवी इसकी 13,000 है यह 35,900 तीन लाग 25,900 तीन लाग 25,900 तीन लाग 25,900 अच्छा इसके अंदर एक चीज़ और बताईएगा जो बोड आप और प्रों ने यूस किया जीवा दसने में लमी वोल्तुनिक बोर्ड उर्ड वोल्त्नीक बोर्ड एद्टोंक बोर्ड यह दोड़ करताँ यह सब साच है यह लंड श्रीजन कि वह बता दिए और इसकी आपズ़ हेली बताएग इसके लागए लाग 25,900 अथा-च्शेट के ल दिख रहों में 800 8500 पीवी यह पिशासी सो है जैट सिरीज का सेवन के विए यह सर पैरलल हाइबरेड है पैरलल हाइबरेड का सर मकसद यह के फॉसिलिटी कभी आपका लोड बढ़ जाता है इन फ्यूचर जी अगर आपका लोड बढ़ जाता है जाथ तो आपने पैनल बढ़ा दें और सेम पैनल इसी तरह का पैरललल हाइबर लगागा के इसके साथ अटेश करके अब उसको इसको पैनल पैनल लगाएबर लगाएबर लगा उसके तरह फिर सिस्टम में चला सकते है का पैनल बढ़ा है पैनल बढ़ा इससकी देनी को इसको प्रॉट पांसु दूलाक पवैन्टालीस ख्लाइस आपनसो जैंदो अच्छा इसमें बैटरी और विधायटरी हम यूज कर सकते ह अब वही बात करूँगा से रिक्मेंट करूँगा कि आप बैटरी यूज़ करें इससे सर इंवेटर की लाइफ लेती है टेक्निकली तोर पर लाइफ बढ़ाने के लिए बैटरी के यूज़ बहुत बिल्कुल बिल्कुल इसके लावा बताईएगा इसके लावा यह हमायगा की कॉन्स करकरेशन आए जी-जीक हैं यही है तीन लाक 31,000 अच्छा इसके भी बारे में अद्वरा बताईएगा के, मिनिमम पैनल और by अ, मक्सिमम पैनल हम कितने लगा सकते हैं, सर, आप रझिमम चोड़ा पैनल लगा सकते हैं, हूँ हैं चोड़ा पैनल हमें अद्या सीख पाकिस्तान के अंदर लेकिन आपकी जो इन्वर्टल्स हैं उसके प्राइस इतने कम क्यों है सर प्राइस कम होने की वज़ा सर बस यह है कि हम चाहरे है कि कम से कम में हमाँ को अच्छी से चीज़ प्रोवाइट करें यह सारे वल्टोनिक बोर्ट्स इसमी मिलेंगा यह इसके इलावा आप आइपि 65 के अबारे में कुछ बता रहते हैं आप आइपि 65 से यह वेल नहीं है इंशाला यह नेक्स बंद में इंशाला वेल हो जाएगा अच्या दानिज बेस्की बेटरी की मोल्टेज के असब को बताता चलो कि जो हमारे जो 3.4 किलो वाट है वो 24 वोल्ट पर उप्रेट होगा तो अगर बारा वगर यूज करते है तो आप बारा-बारा के दो बैंक लगा बाकि जो से उपर जो मॉडल्स है 6.5 रिया डामेंड स्रीज में किसी भी स्रीज में जी से 4.5 से जो उपर वो अर्तालिस है बाकि जो नीचे है 4.5 है 3.2 है और इसके लाभा 2.8 है यह सारे हमारे जो भी सोल्ट पर होंगे और जो से नीचे जो वन पॉइंट के सीरीज के इं 1.5 है 1.6 है तो बाराप इंगयो ज़िए जon बी आपने श facets क हैं दिखाए हैं जिनमें दायमेंड स्रीज से गैल से प्यूनिक पॉलेटरी वी आंए प्रसकील हम प्रसक्ता थाक का रिंग निग्षाइट करें उन्लाइन आपपता लेगा मुझे हैं ल शक्ता बहुत हैं इसमें हर चीज आपको जो ना सोस समझ के लगाना होता है तार में कंप्रोमाइस की आपने तो मामलात खराब है तार हैं बेकर्स हैं जो सभी में चीज़ हैं इसकी बेस है तो यह सब चीज़े आप बहतर लगाएंगे तो इन्शालला कोई भी ऐसा इंवर्टर नहीं है जो जल अपने नंबर और अपने अड्रिस बता दियेगा और दानिश भी हमारे अड्रिस बहुत आसान है अब जादर में में रीगल चोक पर आपाएंगे तो व्यूसंस और इस इलेक्ट्रों इस दोनों हमारी शॉप्स हैं आप यहां पर आके कॉंटेक करने आपको कॉंटेक उनका नंबर भी मैं आपको बता देता हूं और यह हमारे आतिव भाई हैं आपको उनका नंबर भी बता देता हूं 032-2538-520 ठीक काफी अच्छी इंफॉर्मिशन दी है आपने इन्शालला तला नेक्स वीडियो हम बहुत जल्द बनाएंगे जो आपके IP65 वाले जो मॉडर जब तक के लिए अलाफिस अलाफिस